हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करूँगी ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। देखिए, आज की वीडियो हमारी बहुत ही खास, बहुत ही महत्वपूर्ण है और बहुत ही स्पेशल होने वाली है। जी हाँ, स्पेशली वीडियो है आज की, क्योंकि आज हम आपको कुछ खास और कुछ महत्वपूर्ण अगले छः महीनों के लिए बताने वाले हैं। अचानक क्या होगा अगले छः महीनों में, किस तरह के चेंजेस आएँगे, किस तरह का परिवर्तन आएगा, क्या होने वाला है अगले छः महीनों में, क्या कह रहे हैं छः महीने। तो वीडियो बहुत ही खास है, प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो शुरुआत करेंगे बिना किसी देरी के हर हर महादेव का नाम लेकर। सबसे पहले दोस्तों देखिए, आपको स्क्रीन पर दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, है ना। देखिए मेरे मेरे हाथों के साथ में आपको बॉल्स दिखाई दे रहे होंगे और इसी बीच आसपास नंबर भी है, नंबर वन, नंबर टू, ठीक है। तो इन दोनों नंबर में से जो भी नंबर आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करे, आपको अच्छा लगे, जो आपका मूलांक हो, जो आपका भाग्यांक हो, जो आपका लकी हो, एक और दो दोनों में से उसे जल्दी से आप चूज़ कर लें। उसके बाद हम देखेंगे क्या लिखा है आपकी किस्मत में, क्या कहना चाहती है किस्मत आपसे, और आखिर Tarot कार्ड और यूनिवर्स के माध्यम से आपको क्या संकेत दिए जा रहे हैं। ये संकेत किस हद तक आपके काम आने वाले हैं, किस हद तक आपके जीवन में आगे चलने वाले हैं। तो प्लीज़ इन्हें बहुत ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही काम के हैं आज की ये वीडियो। इसे लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें और इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए फर्स्ट नंबर की बात कर लेते हैं। जिन्होंने भी फर्स्ट नंबर चूज़ करा है उनके लिए देख लेते हैं अगले छः महीने आपके लिए कैसे रहेंगे, किस तरह से अगले छः महीनों का आपको ध्यान रखना है, आखिर क्या होने वाला है अगले छः महीनों में आपके साथ, ठीक है, किस तरह के चेंजेस आपके जीवन में आने वाले हैं। सबसे पहले तो प्रॉफिट बहुत सारा लिखा है अगले छः महीनों में, जितना बटोरना चाहते हो उतना प्रॉफिट बटोर लो, क्योंकि जो अब आने वाला समय है ये आपके लिए बहुत ही स्वर्णिम अवसर है, बहुत ही स्वर्णिम अवसर है। इन अवसरों का आप जिस हद तक लाभ उठा सकते हो उठा लीजिए। इस बीच कोई नया काम शुरू करना चाहते हो तो कर सकते हो, बिना किसी ज़्यादा सोच विचार के नए काम की शुरुआत कर लो, क्योंकि नया काम आपके जीवन में बहुत सारी उपलब्धियां लेकर के आने वाला है। आपकी आर्थिक स्थिति जो आपको कमज़ोर लग रही है ये बहुत जल्दी मजबूत होने वाली है। जो निर्णय आप लेना चाहते हैं वो फटाफट से ले लीजिए। कुछ कामों में अपेक्षा से अधिक लाभ भी होता हुआ दिखाई दे रहा है।
देखिए, इसी बीच आपकी इच्छा के अनुसार सारे कार्य होंगे, सफलता भी आपकी इच्छा के अनुसार मिलेगी। जिस फील्ड में आप जाना चाहते हो उस फील्ड में आपको फ़ायदा भी होगा। जिस जगह आप अपनी उन्नति करवाना चाहते हो, जिस जगह आप अपना परचम लहराना चाहते हो, उस जगह आपको बहुत जल्दी फ़ायदा भी होने वाला है। करियर से रिलेटेड जो चिंता है बहुत जल्द आपकी दूर होने वाली है। जीवन में बहुत जल्दी आप आगे बढ़ने वाले हैं। दूसरों की बातों की वजह से बस निराश नहीं होना है, है ना। अगर कोई आपको टोन कस करा है, कोई ताने दे रहा है, या यूँ कहें तो कोई आपको आलोचना कर रहा है आपकी, कहीं पीठ पीछे कोई बुराई कर रहा है, तो इन लोगों से हमें निराश नहीं होना बल्कि खुश होना है। ये वो लोग हैं जो हमारी उन्नति के रास्ते खोल रहे हैं, क्योंकि जब तक हमारी बुराई नहीं होगी तब तक हम ऊंचाई पर नहीं पहुंचेंगे। तो जो लोग हमारी बुराई करते हैं, जो हमारी आलोचना करते हैं, जो पीठ पीछे हमारे लिए गड्ढे खोदते हैं, ऐसे लोगों को तो हमें धन्यवाद करना चाहिए, क्योंकि जिस इंसान की जितनी बुराई होती है वो उतनी ऊंचाई पर पहुंचता है। दूसरों के लिए कभी भी क्रोध और चिड़चिड़ापन ना रखें, क्योंकि अगर आप किसी की आलोचनाओं को अपने दिल पर ले लेंगे, बुरा लगेगा, क्रोध आएगा, चिड़चिड़ापन होगा, उसका असर आपके रिश्तों पर पड़ेगा। तो थोड़ा सा उसका ध्यान रखें। जो बातें आपके लिए फ़िलहाल इम्पॉर्टेंट है, केवल आप उन बातों पर ध्यान दें और अपने जो घर के सीक्रेट्स हैं वो लोगों के साथ शेयर बिल्कुल भी ना करें, बिल्कुल भी शेयर ना करें। कार्ड ओपन हुआ है जो यही बता रहा है कि आपकी हड़बड़ाहट, ज़्यादा बोलना, बहुत ज़्यादा बोलना, ये आपको हमेशा दिक्कत दे रहा है। आप अपने सीक्रेट्स, अपनी उपलब्धियों को बखान लोगों के सामने जा जा के करते हैं, जिस वजह से आपके काम में हाई लगती है, आपका काम बंद हो जाता है, फिर आप परेशान होते हो, काम चलता नहीं है। ठीक है, तो काम नहीं चलने का मात्र एक ही रीज़न है, आपका बहुत ज़्यादा हड़बड़ाहट में लोगों को अपनी जो भी योजनाएं हैं, जो भी उपलब्धियां हैं, जो भी आपको अपॉर्चुनिटियाँ मिल रही है, आप सब शेयर कर देते हैं। नहीं करना चाहिए, गुप्त रखिए, सिर्फ अपने तक रखिए। यहाँ तक कि अपने सगे संबंधी, अपने परिवार के लोगों को भी अभी मत बताइए। जब तक आप पूरी तरह से सक्सेस नहीं हो जाते, जब तक पूरी तरह से आप ऊंचाइयों पर नहीं पहुंच जाते, जब तक आप अपने खुद के पाँव पर खड़े नहीं हो जाते, जब तक आप खुद का बैंक बैलेंस नहीं बना लेते, तब तक आप किसी से भी अपनी योजनाओं को शेयर ना करें। इस बात की गिठान बांध लें, क्योंकि बार-बार यही चीज़ कहने में आ रही है कि आप बहुत ज़्यादा लोगों को बखान करते हैं। आप अगर आप नहीं कर रहे, चलिए छोड़िए आप नहीं कर रहे, लेकिन आपने अपने परिवार के लोगों को बताया, माताएं, बहनें, आपके परिवार में जो भी हैं, पिताजी, ये लोग तो जहाँ कहीं भी मिलेंगे, अपने पड़ोसियों से, अपने रिश्तेदारों से, अपने फ्रेंड सर्कल में जहाँ भी मिलेंगे, वहाँ आपकी उपलब्धियों की चर्चा अवश्य करेंगे। मेरा बेटा ऐसा करता है, मेरा बेटा ऐसा करता है, मेरा बेटा वहाँ पर है, मेरा भाई वो कर रहा है, मेरा भाई ये। तो इन चीज़ों से क्या होता है, हमारी ज़िंदगी में प्रॉब्लम क्रिएट होती है, परेशानी क्रिएट होती है।
जिस वजह से कहीं ना कहीं हम डिफ़िकल्ट कंडीशन में फंस जाते हैं, प्रॉब्लम में फंस जाते हैं और ये प्रॉब्लम ही हम खुद जनरेट करते हैं, है ना। अगर आप अभी फ़िलहाल जो भी योजनाएं, जो भी उपलब्धियां आपको मिल रही हैं, जो भी आप अच्छा कर रहे हो अपनी लाइफ में, बहुत अच्छा चल रहा है, तो आप किसी के भी साथ शेयर मत करो, ठीक है। अच्छा कितना अच्छा है, कहाँ तक अच्छा है, ये किसी को नहीं बताना, ठीक है। बस अच्छा, ज़्यादा डीप में ले जा करके किसी को भी अपनी उपलब्धियों के बारे में नहीं बताना, अन्यथा आप बहुत पछताओगे, बहुत टेंशन होगा और बहुत सारी जीवन में प्रॉब्लम्स इसी वजह से आ रही है। अगले छः महीने आपकी उन्नति के लिए बहुत अच्छे हैं, बहुत ज़्यादा लाभ होगा, बहुत सारे इनकम के स्रोत मिलेंगे, नई नई योजनाओं पर आप कार्य भी करोगे, बहुत सारे फ़ायदे होते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं। लेकिन इन फ़ायदों को, इन उन्नतियों को, इन अपॉर्चुनिटियों को, इन उपलब्धियों को किसी के भी साथ आपको बखान नहीं करना, वरना बहुत बड़ी कंडीशंस में आप फंस सकते हैं, बहुत सारी डिफ़िकल्ट कंडीशंस आपके साथ क्रिएट हो सकती है। तो थोड़ा सा बस इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, वरना प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। इसी बीच देखिए दोस्तों, अगर कोई आपके विचारों का विरोध कर रहा तो आपको उस वक्त शांत रहना होगा। अगर किसी को आपकी बात समझ में नहीं आ रही है, कोई आपकी बातों का, आपकी जो आप जिस जगह आप कर रहे हो वर्क, उस जगह का विरोध कर रहा है कि यार यहाँ तो कुछ नहीं मिलता है, यहाँ तो ऐसा कुछ भी नहीं है, इतने से में क्या होता है, तो आप ऐसे में क्या बहुत ज़्यादा भावुक हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा ईगो हर्ट भी हो जाता है और यहाँ आप बक देते हैं, बोल देते हैं पूरा ए बी सी डी, मेरे को इतना पड़ता है, मेरे को उतना पड़ता है, मैंने आज यहाँ से इतना कर लिया, मैंने आज वहाँ से इतना कर लिया, मैंने तो इतनी सारी चीज़ें यहाँ से कमा रखी, ये सारी बातें हम बोल देते हैं, बस वही चीज़ें हमारी बर्बादी का रास्ता खोल देती। तो हमें सबसे पहले कंट्रोलिंग करना होगा हमारी लैंग्वेज में, ठीक है। तनाव से बचने की कोशिश करें, चाहे कोई कैसी कंडीशन में हमें डाल दे, लेकिन हम तनाव नहीं लेंगे। परिस्थिति जैसी है उसे वैसी अपनाएं। कठिन निर्णय अगर कोई लेना पड़े तो ज़्यादा सोच विचार ना करें। परिवार के लोगों का साथ मिलने वाला है, लोगों से मिले साथ की वजह से ही परिस्थिति में बदलाव भी होगा। थोड़ा सा अपने विचारों को पॉजिटिव करने की कोशिश करें। अभी भी आप बोल रहे हैं कि मैं पॉजिटिव हूँ, आप सोच रहे हैं कि मैं पॉजिटिव, लेकिन आप बन नहीं रहे, तो बनना होगा पॉजिटिव, तभी जीवन में पॉजिटिविटी आएगी। चलिए फिर देखते हैं कि आपकी किस्मत में क्या लिखा है, क्या कह रही है किताब। जिन्होंने भी फर्स्ट नंबर चूज़ करा है उनके लिए देख लेते हैं क्या कह रहे हैं Tarot कार्ड, क्या लिखा है किस्मत में, कहाँ ले जाएगी आपकी किस्मत, भाग्य कहाँ ले जाएगा, कौन सी खुशखबरी आपके दरवाजे पर दस्तक देने वाली है और आखिर क्या लिखा है आपकी किस्मत में, सब कुछ समझेंगे। बहुत ध्यान से वीडियो को सुनिएगा और समझिएगा।
आपके नेक कार्य और धर्म कर्म पर धन खर्च होने वाला है, ठीक है। जो भी नेक कार्य आप करेंगे उस पर धन खर्च होने वाला है, है ना। और अपने मित्रों रिश्तेदारों से हर संभव संयोग आपको मिलने वाला है। इस कारण जो आपके मुश्किल काम हैं वो भी बहुत जल्द पूरे होंगे। सफ़ेद वस्तु का दान करें और पीपल के पेड़ के नीचे दीपक लगाएं, ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है। व्यापार और व्यवसाय में अधिक धन लाभ होगा, सफलताएं मिलेगी। बुद्धिमानी से आप अपने कार्य को बहुत आसानी से पूरा कर लेंगे। अच्छा धन लाभ आप कमाने वाले हैं आने वाले समय में, ठीक है। शुभ समाचारों की भी प्राप्ति होने वाली है। परिचितों का भी अच्छा संयोग मिलने वाला है। परिवार की बातों का बुरा ना माने। नई परिस्थितियां नई प्रतिभाएं लेकर के आएगी, इस बात का विशेष ध्यान रखें। हर बात को गलत तरीके से बोलना आपके लिए दिक्कत दे सकता है। अगर आपको किसी की कोई बात मालूम भी पड़ी है, कोई चीज़ से आप वाकिफ भी हुए हैं, किसी का कोई सच आपको मालूम पड़ा है, तो उसे आप उसी तरीके से पेश करें जिस तरीके से आपको मालूम पड़ा है। उसे गलत तरीके से पेश करना आपको ही बड़ी मुसीबत में डाल सकता है। पूरे उत्साह के साथ कठिन समस्याओं का सामना करने के लिए भी आप तैयार रहेंगे। अगर आप दूसरों की आलोचना करना बंद कर देंगे तो आपको बहुत सारे लाभ अपने जीवन में होते हुए दिखाई देंगे। दूसरों की बुराई करना, आलोचना करना, लोगों से तुलना करना, उसके पास ये, मेरे पास ये नहीं, ये चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत दे रही हैं। सब कुछ सामान्य होते हुए भी वैराग्य का भाव आप में आता है। कुछ मत करिए, शिव चालीसा का पाठ करिए, ठीक है। आप अशुभ परिस्थितियों पर विजय प्राप्त कर लेंगे। आप अपने शत्रुओं को पराजित भी कर लेंगे। परिवार के साथ अच्छा समय भी बीतेगा। घर परिवार में आनंद का वातावरण देखने को मिलेगा और जमीन जायदाद से रिलेटेड लाभ भी होगा। फिलहाल थोड़ा सा आपको कंट्रोल करना है अपनी वाणी पर, थोड़ा संयम रखना और जीवन में आगे बढ़ते रहना। अपने आप पर आप विश्वास रखें, अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करके अपनी योग्यता को आप साबित करें। किसी महत्वपूर्ण शुभ कार्य के लिए अगर आप प्रयास करेंगे, लंबे समय से अटका हुआ कोई काम सुलझेगा। नैतिक अनैतिक के बारे में सोच विचार करके काम करें, जीवन में तालमेल बनाए रखें, ठीक है। संभव नहीं है कि सब कुछ अपने हिसाब से ही चले, जैसा हम सोच रहे वैसा ही चले, ऐसा संभव नहीं है। इसलिए हर स्थिति में समझदारी से काम लें। आप थोड़े एक्सप्रेसिव बन जाते हैं और जल्द ही सफलता हाथ लगेगी, ये ध्यान रखें।
एक तरफ परिवार में सुखद स्थिति रहेगी और एक तरफ कोई कंडीशन डिफ़िकल्ट हो सकती है। महत्वपूर्ण कार्य के महत्व के लिए कड़ी मेहनत आपको करनी पड़ेगी। रोजगार में आपकी प्रतिभा निखरेगी, व्यापार व्यवसाय में सफलता मिलेगी, परिवार का सुख मिलेगा। अपनी आदतों में बदलाव करें, बहुत जल्द करोड़पति बनने के आसार आपके नज़र आ रहे हैं। बहुत जल्द खुद का मकान होगा, खुद का बैंक बैलेंस होगा, खुद की गाड़ी होगी, उच्च पद पर आप बैठेंगे, कोई शुभ समाचार मिलेगा, घर में खुशी का माहौल रहेगा। आशा के अनुरूप आपको सफलता मिलेगी और मन में संतोष भी होगा। ओके, देखिए, चिंताएं मन पर दबाव डालती है, तो कभी भी चिंता को अपने अंदर जगह ना दे, अपने मन में जगह ना दे, अपने दिमाग में जगह ना दे, क्योंकि चिंताएं हमें आगे सोचने नहीं देती, आगे बढ़ने नहीं देती। बुद्धिमानी से अवसर का लाभ उठाएं, अपनी योग्यता का पूरा फायदा उठाएं। ग्रहों की स्थिति आपके लिए लाभदायक है। परिवार में कोई महत्वपूर्ण काम सुलझेगा, है ना। आलस महत्वपूर्ण लाभ से वंचित रह सकता है और बहुत अच्छा समय है, तो एंजॉय करें, रिलैक्स रहें, सब कुछ आपके लाइफ में अच्छा होगा। अब बात करेंगे सेकंड नंबर की। जिन्होंने सेकंड नंबर चूज़ करा है भाई, उनके लिए भी देख लेते हैं उनके जीवन में क्या चल रहा है, किस तरह की पॉजिटिविटी आने वाली अगले छः महीनों में क्या होने वाला है, किस तरह से समय उनके जीवन में आने वाला है, किस तरह के चेंजेस उनकी लाइफ में आने वाले हैं, तो ये भी हम समझ लेते हैं। बहुत अच्छा समय फ़िलहाल चल रहा है, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको जीवन में मिल रही है। काफ़ी कुछ लाइफ में आपने खोया है और बहुत कुछ आप पा भी रहे हैं अभी फ़िलहाल लाइफ में। देखिए, होता क्या है, जब हमारे ज़िंदगी में कोई एक शोक संदेश आता है तो वो दो बड़ी खुशखबरियों को लेकर के आता है, इस बात का विशेष ध्यान रखें, है ना। कोई एक शोक संदेश दो बड़ी खुशखबरी लेकर के आ रहा है, मतलब कि एक बैड न्यूज़ अगर आ रही है तो याद रखिए उसका ज़्यादा अफसोस ना करें, क्योंकि वो दो गुड न्यूज़ और पीछे लेकर आ रही है, उसका इंतज़ार करें, है ना। तो जीवन में आपकी यही हो रहा है, आपने बहुत संघर्ष करा, बहुत मेहनत करी, बहुत छोटी सी उम्र से आप आगे आए हैं। काफ़ी जीवन में आपने, कहते ना, सीढ़ी दर सीढ़ी आप चढ़े हो, वो चीज़ें किसी को नहीं दिखती, लेकिन अभी फ़िलहाल लोग आपसे जल रहे हैं, बहुत जल रहे हैं, बहुत लंबी लिस्ट है जलने वालों की। इस कदर लोग जल रहे हैं कि ऐसा लग रहा है कि काम आप करें और पैसे उनको मिल जाएं। जी हाँ, बहुत जल रहे हैं लोग आपसे। इन जलने वालों के मुंह एक ही तरीके से बंद हो सकता है अगर आप अपने बारे में, अपने सीक्रेट्स के बारे में, अपनी योजनाओं के बारे में किसी को ना बताएं, क्योंकि ये चीज़ें ही कहीं ना कहीं हमें दिक्कत दे जाती है। ठीक है, और नकारात्मक विचारों की वजह से भविष्य से रिलेटेड चिंता आपको हो रही है। नेगेटिव थॉट्स जो हैं वो आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपको विचारों में बदलाव करना होगा। असफलता का डर आपको हर समय रहता है कि कहीं मैं इसमें असफल ना हो जाऊं, कहीं इसकी वजह से ये ना हो जाए, उसकी वजह से वो ना हो जाए, ये आपके लिए तनाव का कारण है। तो पॉजिटिविटी को थोड़ा सा आप बनाए रखें, कोशिश करते रहें, अपनी इच्छा शक्ति के बल पर आप कई जगह बदलाव कर सकते हैं, कई चीज़ों में चेंजेस आप कर सकते हैं। प्रगति प्राप्त हो रही है, लेकिन किसी व्यक्ति के साथ विवाद होने की संभावना है, इसलिए सतर्क रहें। काम की गति को बढ़ाएं। जो काम फिलहाल आप कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा ढीले, बहुत धीरे तरीके से हो रहा है, थोड़ा सा उसमें नया कुछ लेकर के आइए, कुछ टेक्निकली कुछ यूज़ करिए, कुछ मार्केटिंग यूज़ करिए अपने वर्क की, अपने प्रोडक्ट की। इससे क्या आपके जीवन में जो अभी फ़िलहाल छः महीनों में आपको बहुत सारा लाभ होने वाला, बहुत सारी उपलब्धियां जो मिलने वाली है, इस वजह से आपको थोड़ा सा अपने आप को मोटिवेट करना होगा। थोड़ा आपको कहते हैं ना टेक्निकल नॉलेज की भी ज़रूरत है, ठीक है। देखिए, आपका ध्यान नकारात्मक बातों पर बहुत ज़्यादा रहता है, जिस वजह से क्रोध और निराशाएं बढ़ रही है। तो नेगेटिविटी से ध्यान हटाना है, चाहे लोग कितना ही हमें गलत बोले, कितना ही हमारी आलोचना करें, हमें उनकी बातों में नहीं आना। हम क्या किसी के हाथ की कठपुतली है कि कोई हमारी तारीफ़ करेगा तो हम खुश हो जाएंगे, कोई हमारी बुराई करेगा तो हमें बुरा लगेगा। हम किसी के हाथ की कठपुतली नहीं है, ठीक है। हम हमारे जीवन में हमारे हिसाब से रहते हैं, हमें किसी के बोलने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इस बात पर विशेष ध्यान दीजिएगा। स्वभाव में थोड़ा सा परिवर्तन करिए, आपका स्वभाव में परिवर्तन करना बहुत ज़रूरी है। और किसी से भी बातचीत करते समय अहंकार नहीं करना है बिल्कुल भी। लक्ष्य की वजह से कठिनाइयों का सामना करने का जज्बा आपका बना रहेगा। जो भी लक्ष्य आपने तय करा है जीवन में, उस लक्ष्य से आप कठिनाइयों का सामना कर लेंगे। किसी के भी साथ बातचीत करते समय एक दूसरे की अपेक्षाओं को समझे, है ना। और इस बात का ध्यान रखें कि निराशा की वजह से संयम आपका कम हो सकता है। तो बिल्कुल तनाव नहीं लेना, बिल्कुल निराश नहीं होना है, थोड़ा सा पॉजिटिव होने की कश-, अ, कोशिश करें। नेगेटिविटी को दूर करें अपने आप से, नेगेटिव कामों से भी आप दूर रहें, ठीक है। अगर आप परिस्थिति को देखने का नज़रिया बदलेंगे तो अपनी गलतियां आप दूर कर पाएंगे। आप सिर्फ ये देखते हैं कि मेरे साथ क्या हुआ है, कैसे हुआ, आप ये नहीं देखते हैं कि उस सामने वाले की सोच हमारी सोच से कितनी अलग है, ये हमें देखना होगा, ठीक है। चलिए कुछ बातें हैं स्पेशली। एक जगह ठहरा हुआ पानी देखिए सड़ने लगता है, लेकिन बहता हुआ पानी साफ रहता है। ठीक इसी तरह से आप आगे बढ़ते रहोगे तो आप ज़रूर सफल होगे। और अगले छः महीने सिर्फ आपको मेहनत करनी और आगे बढ़ना। छः महीने अगर आपने आलस नहीं करा, इन छः महीनों में अगर आपने मेहनत कर ली, आप आगे बढ़ते रहे, आप रुके नहीं, आपने किसी की नेगेटिव बातों पर ध्यान नहीं दिया, आपने पड़ोसियों की, दोस्तों की नकारात्मक बातों पर ध्यान नहीं दिया, पॉजिटिविटी बनाए रखी, जीवन में सब कुछ अच्छा करने की कोशिश करी, किसी का बुरा नहीं सोचा, किसी से जले नहीं, अपने सीक्रेट्स किसी को बताए नहीं, ईमानदारी छल ईमानदारी हमेशा रखी, छल कपट से पैसा कमाया नहीं। अगर ये चीज़ें आपके अंदर अगले छः महीनों तक रही, अगर आपने अगले छः महीनों तक अपने आप पर कंट्रोल कर लिया, पॉजिटिविटी बनाए रखी, हर बात में पॉजिटिविटी ढूंढने की कोशिश करी, तो आप विश्वास भी नहीं करेंगे इस तरह से छः महीने बाद परिवर्तन आएगा। ये 300% गारंटी, ना तो 100 ना तो 200, 300% गारंटी है कि आप एक करोड़पति, एक सफल इंसान बनेंगे। और इसकी शुरुआत आप कल से ही करिए, क्योंकि छः महीने आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, बहुत महत्वपूर्ण। इन छः महीनों में हमें वो करके दिखाना है जो हमने अभी तक नहीं करा। जो लोग एक जगह ठहर जाते हैं, डर जाते हैं, असफल हो जाते हैं, उनके जीवन में कोई बदलाव नहीं आता है। कोई लक्ष्य पूरा करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें खुद मेहनत करनी होगी। सफलता हमारे पास चलकर नहीं आती, इसके लिए हमें बाधाओं को पार करते हुए लगातार आगे बढ़ते रहना होगा। ठीक है, देखिए शुरुआती प्रयासों में हमें सफलता हो सकता है नहीं मिले, असफलता मिले, लेकिन हमें निराश नहीं होना है, बल्कि सकारात्मक सोच के साथ फिर से प्रयास करना है, तभी ये लक्ष्य पूरा होगा। सफलता दुनिया में कोई ऐसा इंसान नहीं है जिसके जीवन में समस्या ना हो और सिर्फ सफलता ही सफलता हो। ऐसी कोई समस्या नहीं है जिसका समाधान भी ना हो। इसलिए समस्याओं पर नहीं, समाधान पर ध्यान दें। समय और हालात हमेशा बदलते हैं, लेकिन इतना ध्यान रखिएगा उनको बदलने की क्षमता सिर्फ हमारे अंदर है। हमारा अनुभव, हमारी सोच, हमारी नीयत, हमारे प्रयास ही हमारी समय को और हमारे हालातों को बदल सकते हैं। विवादों से बचना चाहते हो, कलह से बचना चाहते हो, तो दूसरों को गलत मत समझो, बल्कि ये सोचो कि उनकी सोच हमसे कितनी अलग है। जब हम दूसरों के सोच की कद्र करेंगे, जब हम ये सोचेंगे कि इसने इस वजह से ऐसा बोला होगा, तब वाद विवाद की स्थिति बनेगी ही नहीं। ठीक है, जिस तरह से एक जगह ठहरा हुआ पानी सड़ने लगता है और बहता हुआ हमेशा साफ होता है, उसी तरह से अगर हम आगे बढ़ते रहेंगे तो हम सफल होंगे, अगर हम रुक जाएंगे तो हमें जीवन में सफलता कभी हासिल नहीं हो सकती। इस बात का विशेष ध्यान रखें कि अगर सफल होना चाहते हो, जीवन में आगे बढ़ना चाहते हो, कुछ करना चाहते हो, तो हमेशा अच्छा सोचो, अच्छा करो और आगे बढ़ते रहो, बढ़ते रहो, बढ़ते रहो, एक दिन सफलता ज़रूर मिलेगी। कार्ड्स यही कह रहे हैं कि अगले छः महीने आपके लिए बहुत खास होने वाले। इन छः महीनों को बिल्कुल मत गंवाइएगा। इन छः महीनों में जितना हो सके उतनी मेहनत करें और आगे बढ़ते जाएं। कंसंट्रेशन पूरा अपने लक्ष्य पर होना चाहिए। टेरो कार्ड्स और यूनिवर्स आपसे समझ लेते हैं। किसी खास काम को लेकर के चल रही आपकी मेहनत सफल होने वाली है। स्थान परिवर्तन की किसी योजना को पूरा करने के लिए भी समय बहुत अच्छा है। कभी-कभी ज़्यादा सोचने की वजह से आप महत्वपूर्ण उपलब्धियां खो सकते हैं, इसलिए उचित रूपरेखा बना लें और अपने कार्यों को अंजाम दें। इस समय बिजनेस से संबंधित खास फैसलों पर काम करने से पहले आप सलाह लें। कार्यक्षेत्र में लोगों के साथ दोस्ताना व्यवहार रखें। ज़्यादा रोक-टोक की वजह से आप परेशान हो सकते हैं और दूसरे भी आपकी वजह से परेशान हो रहे हैं। पिछले कुछ समय से चल रही जो परेशानियां हैं उनसे आपको राहत मिलने वाली है। बहुत अच्छा समय आपके जीवन में आने वाला है, तो बिल्कुल रिलैक्स रहें। काम की गति थोड़ी धीमी हो सकती है, लेकिन फिर भी तनाव ना लें। बहुत जल्दी जीवन में एक अलग ही चेंजेस आपको महसूस होगा। फिलहाल खुद के काम पर ध्यान देने की ज़रूरत है। लोग आपकी एकाग्रता भंग कर सकते हैं। आपको लक्ष्य से विचलित नहीं होना है। संगत में सुधार करें, पॉजिटिविटी बढ़ाएं, सोच में पॉजिटिविटी लाएं, अपने विचारों पर दोबारा सोच करके अमल करने की कोशिश करें। ठीक है, छोटी मोटी रुकावटें आने की भी संभावनाएं बढ़ रही, उदासीनता को दूर करने का रास्ता मिलेगा। जिस बात के बारे में अभी तक गहराई से विचार किया जा रहा है उससे सही निर्णय लिया जाएगा। नए लोगों के साथ मेल मिलाप होने से जीवन को देखने का नज़रिया बदलेगा। करियर से रिलेटेड चिंता छोड़कर हाथ में लिए गए काम को सही तरीके से करने की कोशिश करें। नकारात्मकता दूर करने के लिए विचारों को सकारात्मक बनाएं। अपनी इच्छा शक्ति के बल पर लक्ष्य हासिल करें। संयम बनाए रखें, अपनी खूबियों और खामियां दोनों पर ध्यान दें। ठीक है, काम से अधिक परिवार के लोगों की ज़रूरतों पर आप ध्यान दें। परिवार के लोग कमज़ोर क्यों बन रहे हैं, ये समझना भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। भविष्य में आपके पास पैसा ही पैसा होगा, खूब पैसा कमाएंगे, जीवन में खूब आगे बढ़ेंगे आप। ज़रूरत है तो थोड़ा सा समझने की, थोड़ा सा पॉजिटिव होने की, क्योंकि कुछ गलतियां ऐसी हो रही हैं आपसे जिसकी वजह से आपकी लाइफ में थोड़े से इश्यूज आ सकते हैं, थोड़े से प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। तो टेंशन क्रिएट ना हो, इस बात का ध्यान रखें। जीवन में आगे बढ़े, बहुत कुछ अच्छा अच्छा आपको लाइफ में करना है, बहुत कुछ रिलैक्स होकर के जीवन में करना है, तो टेंशन फ्री रहे, रिलैक्स रहें, जीवन में हमेशा आगे बढ़े। कंसंट्रेशन अपने माइंड पर बना करके रखें, कुछ नहीं होगा, सब कुछ ठीक होगा। अगर ईश्वर की कृपा है आपके ऊपर तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। पैसा तो देखिए आता जाता रहता है, पैसों की वैल्यू नहीं है। अपने व्यवहार को बनाए रखें और समय की कीमत को समझें। देखिए, जो इंसान पैसों के पीछे भागता है वो इंसान हमेशा भागता रहता है। लेकिन जिसने एक बार पैसों की वैल्यू समझ ली, उसने ज़िंदगी भर पैसों को लेकर के टेंशन क्रिएट होना ज़रूरी। तो लाइफ बहुत कीमती है, इस कीमती लाइफ को आप जितना हो सके यूज़ करें, अच्छे से जीवन में आगे बढ़े, लाइफ में टेंशन फ्री रहे, रिलैक्स रहे, सब कुछ ठीक होगा। बहुत जल्दी फाइनेंस से रिलेटेड आपकी प्रॉब्लम सोल्व होने वाली है, बहुत जल्दी आप जीवन में आगे बढ़ने वाले हैं। तो रिलैक्स रहें, लाइफ को अच्छे से इंजॉय करें, टेंशन फ्री रहें, कंसंट्रेशन बना करके रखें और जितना जल्दी हो सके अपने आप पर कंट्रोलिंग करना शुरू करें। ठीक है, तो वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।